X linked hyper IgM immunodeficiency में बेसिकली क्या हो रहा था कि ये जो है बी सेल से एसोसिएटेड इम्यूनोडेफिशिएंसी है, जिसमें आईजीएम जो एंटी आईजीएम इम्यूनोग्लोबुलिन एम है, उसका लेवल जो है वो इंक्रीज कर जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि आईजीजी है, जो दूसरी एंटीबॉडीज हैं, जैसे इम्यूनोग्लोबुलिन जी है और इम्यूनोग्लोबुलिन ए है, उनका लेवल जो है वो रिड्यूस कर जाएगा। और ये जो कंडीशन है, इसकी वजह से क्या होगा कि जो आपके सी डी सेल्स हैं, क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन है, उनमें डिफेक्ट आने के चांसेस हैं और पायो और एज अ रिजल्ट जो है, जो भी पेशेंट जिसमें X linked hyper IgM immunodeficiency है, उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस जो है वो बड़े इंक्रीज कर जाएंगे। और ये जो कंडीशन है इसको ट्रीट किया जा सकता है, उसका तरीका क्या है, इसमें इंट्रावेनस गैमा ग्लोबुलिन जो इंजेक्शन है इस केस में अगर वो पेशेंट को दे दिए जाए तो इस डिजीज के जरिए जो है जो पेशेंट है वो ट्रीट कर सकता है। अब फर्दर जो इम्यूनोडेफिशिएंसी में है, अगर इधर दो तरह की और इम्यूनोडेफिशिएंसी हमने पढ़ी थी, फैगोसाइट साइटिक सेल्स में अगर डेफिशिएंसी आ जाए, वो बेसिकली नेचुरल किलर सेल में अगर आपकी ऐसी डेफिशिएंसीज हैं तो आप उसको कह सकते हैं वो डिफेक्ट्स इन फैगो। अब आप लोगों ने एक और हेडिंग देनी है, उसमें आप लोगों ने लिखना है immunodeficiency defects of phagocytic cells. तो ये आपको पता है कि प्राइमरी इम्यूनोडेफिशिएंसी नॉन स्पेसिफिक इम्यून system से लिंक्ड है और इसमें जो आपके फैगोसाइटिक सेल्स हैं, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट्स और मैक्रोफेजेस, उनमें डिफेक्ट्स आ जाएंगे और नेचुरल किलर सेल्स में भी डिफेक्ट आने के चांसेस हैं। तो इसमें आप दोबारा क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज का एग्जांपल में डिस्कस कर दीजिएगा। और इसके साथ आप लोगों ने एक और इम्यूनोडेफिशिएंसी का नाम लिखना है, इसी तरह एक हेडिंग देनी है, immunodeficiency defects of complement system. इसको जरा थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। आ, ये जो इम्यूनो डेफिशिएंसी है नॉन स्पेसिफिक इम्यून सिस्टम से साथ लिंक्ड है और इसमें basically there are abnormalities in complement proteins, जिनको आप हाइपोकम्प्लीमेंटीमिया कहते हैं। कंप्लीमेंट प्रोटीन्स में एबनॉर्मलिटीज आ जाएंगी और इस कंडीशन को आप कहेंगे
जी बगैर ने आपको फिर से मूव कर दिया है, आपको आगे म्यूट कर दिया आपने।
आपके इम्यूनोडेफिशिएंसी जो नॉन इम्यून सिस्टम की है उसमें एबनॉर्मलिटीज इन कम्प्लीमेंट प्रोटीन आने के चांसेस हैं, जिस कंडीशन को हाइपो कम्प्लीमेंटेमिया कहते हैं। और ये जो है ये डिफेक्ट जो है वो जेनेटिक इन नेचर है और इनहेरिटेड इफेक्ट की वजह से आ सकता है कि कम्प्लीमेंट प्रोटीन की सिंथेसिस में कोई ना कोई इफेक्ट आ जाए तो ये डिजीज होने के चांसेस हैं। और इसमें बेसिकली को सी थ्री सिंथेसिस जो कम्प्लीमेंट थ्री प्रोटीन है उसकी सिंथेसिस में डिफेक्ट आता है। और फर्दर ये क्या है कि आ, इस इस डिजीज की वजह से आपको डिफरेंट किस्म की इन्फेक्शन हो सकती हैं, जैसे नाइजेरिया, स्ट्रेप्टोकोकस इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं। और फर्दर ये जो कंडीशन है इसको डिफरेंट ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स भी इसकी वजह से हो सकते हैं। तो ये सारा कुछ आपने Immunodeficiency में याद रख लेना और ये जो चीज़ें मैंने डिस्कस की हैं इसको जो आपने अपनी जो बुक है उससे लाजमी डिस्कस कर लेना है।